हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार आज के इस वीडियो में मैं आपको कंपैरिजन करके दिखाऊंगा keyboard Casio C T X eight seventy in और Casio C T K twenty five fifty का। मेरे पास ये दोनों कीबोर्ड अभी मौजूद हैं। इसके पहले मैंने कंपैरिजन वीडियो बनाया है, लेकिन वैसे इमेजेस डाल डाल के, क्योंकि मेरे पास सिर्फ ए वाला कीबोर्ड था, ए वाला नहीं था। इसको मैंने नया नया परचेस किया है। तो अब मैं इन दोनों कीबोर्ड में आपको अच्छे से डिफरेंस बता सकता हूँ, फिजिकली दिखा सकता हूँ। ये वाला अपना एंट्री लेवल कीबोर्ड है, ये वाला थोड़ा सा प्रोफेशनल लेवल कीबोर्ड है। तो चलिए देखते हैं दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस मिलते हैं।
ये दोनों कीबोर्ड एक साथ मेरे कैमरे के फ्रेम में तो आ ही नहीं रहे थे, लेकिन जुगाड़ जिंदाबाद। अभी आपको दोनों कीबोर्ड एक ही फ्रेम में दिख रहा है। तो सबसे पहले जो मेजर डिफरेंस आप देख के इन दोनों कीबोर्ड में नोटिस करेंगे वो होगा इनकी साइज में। इनकी साइज में जो लेंथ है, लंबाई है, दोनों कीबोर्ड की सेम है, लेकिन जो चौड़ाई है वो इस keyboard C T X eight seventy इनकी ज़्यादा है। ये वाला थोड़ा सा पतला लगता है इसके सामने, कम चौड़ा लगता है, ये वाला थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा लगता है। तो पहला डिफरेंस आपको यही दिखेगा। बाकी लंबाई में दोनों कीबोर्ड में एकदम कोई अंतर नहीं है। वेट में भी ये कीबोर्ड थोड़ा सा ज़्यादा, थोड़ा सा क्या ठीक ठाक ज़्यादा है। ये वाला थोड़ा सा हल्का पड़ जाता है, ये वाला थोड़ा सा वजन हो जाता है। कीस आपको दोनों कीबोर्ड में एकदम सेम साइज की, सेम नंबर ऑफ कीस मिलती हैं। कीस में आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। उसके बाद कीबोर्ड के ऊपर दोनों में ही आपको यूजर कंट्रोल या कीबोर्ड को कंट्रोल करने के लिए सारी सेटिंग, सारे बटन्स मिल जाते हैं। और यहाँ C T K twenty five fifty में जितनी भी बटन्स हैं उनसे ज़्यादा इस अपने C T X eight seventy in में मौजूद है, क्योंकि इसमें सेटिंग्स और फंक्शंस ज़्यादा हैं, इस कीबोर्ड से काफ़ी ज़्यादा है। इस कीबोर्ड में सबसे ऊपर इसके सारे डिटेल्स मेंशन है, जैसे सॉन्ग बैंक, रिदम और 400 tones, 50 dance music. Song bank इसमें 60 मिल जाता है, रिदम 100 मिल जाता है। वहीं इस कीबोर्ड में आपको सॉन्ग 160 मिल जाता है, रिदम 195 मिल जाता है, कुल टोन्स 600 मिल जाते हैं। तो ये सारी चीजें काफी नंबर में ज्यादा हो जा रही हैं इस कीबोर्ड में। जैसे इसमें 400 टोन्स है, इसमें 600 टोन्स है, इसमें 100 रिदम्स है, इसमें 195 रिदम्स हैं। और इसमें आपको बहुत ढेर सारे रिदम्स, टोन्स जो आप सोच सकते हैं या जो आप सोच भी नहीं सकते वो भी मौजूद है इसमें। दोनों ही कीबोर्ड के लेफ्ट और राइट में सबसे टॉप में आपको स्पीकर्स मिल जाएगा। तो स्पीकर का कंपैरिजन अगर करें तो इसका स्पीकर थोड़ा सा बड़ा है, यानी थोड़ा सा लाउड भी होता है। अब यहाँ पे यूजर कंट्रोल की बात करें तो इसका पावर बटन जो है एक सिंपल सा रेक्टेंगुलर शेप में यहाँ पे मिल जाता है और इसमें पावर बटन ग्रे कलर में गोल वाली बटन मिल जाती है। इस कीबोर्ड में वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए सेम रेक्टेंगुलर टाइप की बटन्स मिल जाती हैं और इसमें एक मस्त सा व्हील टाइप का मिल जाता है। यहाँ से देखिए, इसको हम लोग घुमा के अपना वॉल्यूम को मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद इस कीबोर्ड में भी रिदम कंट्रोलर ढेर सारे हैं। यहाँ पे भी देखिए रिदम कंट्रोलर हैं ढेर सारे, इससे ज्यादा ही होगा इसमें। इन दोनों कीबोर्ड में एक और मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा इसके डिस्प्ले में। जैसे इसका डिस्प्ले जो है इससे छोटा है, हाइट में तो कह सकते हैं थोड़ा बहुत सेम होगा, लेकिन लेंथ में, लंबाई में ये काफ़ी बड़ा है। लेकिन जो सबसे मेजर डिफरेंस होता है, इस कीबोर्ड के डिस्प्ले में लाइट जलता है, इसमें कोई लाइट नहीं जलता है। यानी अंधेरे में आप इसको नहीं ऑपरेट कर सकते हैं, इसको आसानी से एकदम ईजिली ऑपरेट कर सकते हैं, क्योंकि सारे डिटेल्स डिस्प्ले पे आपको दिखते रहेंगे लाइट जलने की वजह से। बाकी इसमें बहुत ढेर सारी चीज़ें नहीं होती हैं जो इस कीबोर्ड में होती हैं, जैसे इसमें टच रिस्पॉन्स है, इसमें नहीं है, इसमें टोन रजिस्ट्रेशन बैंक है, इसमें नहीं है, इसमें कीबोर्ड रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें नहीं है, इसमें स्प्लिट का लेयर का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें नहीं है। इस कीबोर्ड में सबसे लेफ्ट कॉर्नर में पिच वेंडर व्हील मिल जाता है, जो कि इस कीबोर्ड में नहीं है। इस कीबोर्ड में पेन ड्राइव का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इस कीबोर्ड में नहीं है। तो बहुत ढेर सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें है, इसमें नहीं है। ऐसा इसलिए भाई क्योंकि प्राइस में भी काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। ये वाला अपना एंट्री लेवल कीबोर्ड है, ये वाला थोड़ा सा अच्छे खासे प्रोफेशनल लेवल का हो जाता है। तो सामने से जो जो डिफरेंस दिखता है शायद आपको समझ में आ गया होगा। ढेर सारी चीज़ें होती हैं जो दोनों कीबोर्ड में आपको मिल जाएंगी, जैसे मेट्रोनोम बीट का ऑप्शन इसमें भी मिल जाएगा, इसमें भी मिल जाएगा। रिदम कंट्रोलर्स इसमें भी मिल जाएंगे, इसमें भी मिल जाएंगे। डायल पैड इसमें भी मिल जाएगा, इसमें भी मिल जाएगा क्विक टोन चेंज करने के लिए। लेसन लाइट टेम्पो इसमें भी मिल जाएगा, इसमें भी मिल जाएगा दोनों कीबोर्ड में। कॉर्ड प्ले करने के लिए लेफ्ट वाला पार्ट कॉर्ड की तरह बजे, वो दोनों में मिल जाएगा दोनों कीबोर्ड में। similarities तो है कुछ, लेकिन डिफरेंसेस बहुत ज्यादा हैं। अब अगर दोनों कीबोर्ड को पीछे से देखा जाए तो इस कीबोर्ड में यहाँ पे देखिए बड़ा सा कैसियो लिखा हुआ है और यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। इस कीबोर्ड में आपको कुल चार पोर्ट्स मिल जाते हैं, फोन आउटपुट, पावर केबल के लिए, ऑडियो इन और सस्टेन पेडल। यही सेम चारों इसमें भी यहाँ पे मिलते हैं पोर्ट सेक्शन में, एकदम वही सेम है, लेकिन इसमें दो एक्स्ट्रा पोर्ट मिल जाता है कंप्यूटर या यूएसबी कनेक्टिविटी के लिए, मिडी सपोर्ट के लिए। ये वाला जो पोर्ट है इसमें हम लोग पेन ड्राइव डायरेक्टली लगा सकते हैं। तो कनेक्टिविटी के मामले में भी एक कीबोर्ड काफी आगे है। इन दोनों ही कीबोर्ड में आप हेडफोन डायरेक्टली नहीं लगा सकते हैं। हेडफोन लगाने के लिए फोन आउटपुट में लगाने के लिए आपको 6.5 mm का एक जैक चाहिए होता है। अगर वो आपके पास रहेगा तभी आप दोनों में हेडफोन चला पाएंगे, नहीं तो हेडफोन नहीं चला सकते हैं। बाकी दोनों कीबोर्ड को आप कोडाना प्ले ऐप से इजीली कनेक्ट कर सकते हैं सिर्फ एक aux cable की मदद से। ये है इन दोनों कीबोर्ड के बैक का लुक, आपको मैं चारों तरफ से दिखा रहा हूँ। भाई मेरा कीबोर्ड अभी रिस्क पे है, गिर जाएगा तो टूट सकता है, लेकिन फिर भी मैं जल्दी से आपको बता दूं। ये है CTK 2550। यहाँ पे बैटरी का कंपार्टमेंट है, यहाँ पे आप छह डबल ए साइज की बैटरीज लगाकर कीबोर्ड को ऑपरेट कर सकते हैं और वही सेम बैटरीज लगाकर आप इस कीबोर्ड को भी ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए छह डबल ए साइज की बैटरीज लगने के लिए कंपार्टमेंट दिया हुआ है। और बाकी पीछे तो कुछ नहीं मिलता है, देखने में कुछ ऐसा लगता है। यहाँ पे सब नट दिए गए हैं, इसको खोल के आप इजिली कीबोर्ड को खराब कर सकते हैं।